Welcome dear student to the online classes of SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. My name is Suvarna Patil. Today we are going to learn standard third subject math. तो चलो बच्चों, आज हम फिर से मैथ का सब्जेक्ट लर्न करेंगे और टॉपिक का नाम है Symmetry. Symmetry यानी समानता, जिसे हम कहते हैं इक्वल यानी कि समानता। देखो यहाँ पे हमें एग्जाम्पल के लिए क्या दिया गया है, एक लीफ दिया गया है। क्या? एक leaf. Observe the leaf shown along side. जो लीफ दिया है उसका आपको क्या करना है बच्चों, ऑब्जर्वेशन करना है। Take another leaf like his one which has many veins. देखो उसी तरह का कोई भी लीफ आप लो, उस लीफ को आप, उस लीफ में आपको क्या दिखाई देंगे, वेन्स। देखो ये दिखाई दे रहे सबको, इसे हम कहते हैं वेन्स। और ये इधर के साइड में भी सेम है और इधर के साइड में यानी कि लेफ्ट साइड में भी सेम है और राइट साइड में भी सेम है। देखो दिखाई दे रही है बच्चों, इसे हम कहते हैं Symmetry यानी कि समानता। और उसके बाद इसके बीच में जो लाइन खींची है, जो वेन्स है, उस लाइन को भी हम क्या कहते हैं, Symmetry. क्योंकि इस लाइन से यदि हम लोगों ने लिप, उस लिप को इधर लिप को फोल्ड किया तो उस लिप के टू इक्वल पार्ट हमें डेफिनेटली ही दिखाई देंगे। और इसे हम कहते हैं Symmetry यानी कि समानता। यानी कि कुछ ऐसे फिगर्स होते हैं जिनको हमने फोल्ड किया तो उसके दो समान भाग होते हैं। यदि इस लिप को इस सेंटर में से हमने काटा तो भी लेफ्ट साइड और राइट साइड के जो शेप होंगे वो कैसे होंगे बच्चों, एकदम इक्वल यानी कि समान। इसे ही हम कहते हैं Symmetry. उसी तरह से हमें सेकेंड एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है ट्रायंगल। देखो यहाँ पे एक ट्रायंगल हमें दिया गया है, तो देखो उस ट्रायंगल में भी हमें वेन्स सेंटर में दी गई है। तो देखो बच्चों, इस ट्रायंगल को भी आप लोगों ने यदि फोल्ड किया तो आपको क्या दिखाई देगा, उस ट्रायंगल के दो इक्वल भाग हमें दिखाई देंगे। इसे कहते हैं हम Symmetry यानी कि समानता। इसी प्रकार हमें यहाँ पे बहुत सी फिगर दिए गए हैं और उस, उसमें सिमेट-, सिमेट्रिकल फिगर कौन सी है और not symmetrical वो हमें दी गई है। देखो यहाँ पे फर्स्ट फिगर हम देखेंगे। देखो इसमें भी हमें सेंटर में क्या दी गई है, वेन्स दी गई है। यदि इस फिगर को हमने फोल्ड किया तो इस साइड का पोर्च, इस पोर्च को इधर फोल्ड किया तो भी ये पोर्च इस पोर्च को ढक लेगा, यानी कि छिपा लेगा, और दोनों क्या हो जाएंगे? इक्वल, यानी कि दोनों के दो समान भाग आएंगे। इसे हम कहते हैं सिमेट्रिकल फिगर। अभी देखो यहाँ पे सेकेंड फिगर आपको दी गई है, इसमें ऐसी लाइन खींची है, लेकिन देखो बच्चों ये जो पार्ट है ये बड़ा है और ये जो पार्ट है ये छोटा है। यदि हम लोगों ने इस पोर्च को इस पोर्च में फोल्ड किया तो वह एक ये पोर्च इसको ढक लेगा क्या? नहीं ढकेगा, क्योंकि इसका जो भाग जो भाग है दोनों के वह समान नहीं है। ये जो शेप है यह बड़ा है और यह छोटा है, इसीलिए ये शेप इसको नहीं ढक सकता, इसीलिए हम कहते हैं इसे not symmetrical figure, यानी कि इस फिगर में समानता नहीं है। यदि इस लाइन से हमें हमने उसे काटा तो भी दो पार्ट इक्वल हमें नहीं दिखाई देंगे। इस, इसका मतलब इसे हम कहते हैं not symmetrical. अभी है थर्ड फिगर। देखो थर्ड फिगर में भी सेंटर में हमें एक लाइन दिखाई दे रही है। देखो बच्चों, यदि आपने उस लाइन को सीधा काटा तो आपको क्या दिखाई देंगे? लेफ्ट साइड का एक पार्ट और राइट साइड का एक पार्ट, <coughs> दोनों इक्वल हमें दिखाई देंगे। इसे हम कहते हैं सिमेट्रिकल, <coughs> यानी कि इसके दो समान भाग हमें दिखाई देते हैं। और लेफ्ट साइड का भाग राइट साइड में हम लोगों ने फोल्ड किया तो दोनों पोर्च एक दूसरे को क्या कर लेंगे? ढक लेंगे। इसे हम कहते हैं सिमेट्रिकल फिगर। अभी है फोर्थ फिगर। देखो इसका शेप अभी अलग ही है और लाइन सेंटर में है क्या? नहीं, इसकी लाइन बहुत अलग टाइप में खींची है। यदि इसकी लाइन सेंटर में होती तो यह फिगर भी हम सिमेट्रिकल कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसकी लाइन की डायरेक्शन कैसी है? इस तरह की है। और ये जो शेप है यह बड़ा है और इस लाइन के उधर के साइड का जो शेप है यह छोटा है। इसीलिए यदि हमने इसे फोल्ड किया तो भी ये जो पार्ट है ये पार्ट इस पार्ट को छिपा नहीं सकता, इसीलिए ये हम इसे कहते हैं not symmetrical figure. अभी है फिफ्थ फिगर। इस फिगर में भी ऐसी लाइन हमें खींची हुई दिखाई दे रही है, लेकिन इस पोर्च को, इस पोर्च यदि इस मैंगो को हम लोगों ने फोल्ड किया, यदि इसको, इस फिगर को हमने यहीं से काट भी लिया तो भी सेम सेम इक्वल पार्ट हमें नहीं दिखाई देंगे, क्योंकि यह पोर्च इस पोर्च को ढक नहीं सकता है, इसीलिए यह फिगर है नॉट सिमेट्रिकल. उसके बाद दूसरी फिगर यहाँ पे दी गई है। देखो यहाँ पे भी फिगर दी गई है और इसमें लाइन ऐसी खींची है और यह पार्ट यदि इस पार्ट में हम लोगों ने ढका तो फिगर इक्वल मिलेगी, पार्ट इक्वल मिलेगी क्या हमें? नहीं। और यदि यही लाइन हमें ऐसी दी गई होती तो पार्ट वन पार्ट टू को क्या करता, ढक लेता, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। उन लोगों ने इस तरह इस डायरेक्शन में लाइन खींची है, इसीलिए यह पार्ट वन, यह जो शेप है वह अलग है और ये भी अलग है, यानी कि शेप सेम नहीं है, इसीलिए इस फिगर को हम कहते हैं सिमेट्रिकल फिगर, यानी कि Symmetry यानी कि समानता। ऐसे बहुत सारे फिगर्स होते हैं बच्चों कि जिनको हमने फोल्ड किया तो उनके इक्वल दो पार्ट बनते हैं, उसे हम कहते हैं सममिति। क्या कहते हैं बच्चों? सममिति। यानी कि कोई भी ऐसी फिगर हो उसमें सेंटर में जो लाइन खींची हो, यदि उस लाइन के वजह से उस फिगर के दो भाग, दो पार्ट हमें मिलते होंगे तो हम उसे कहते हैं सिमेट्रिकल फिगर। उसे कौन से, अ, क्या कहते हैं बच्चों? सिमेट्रिकल फिगर। और यदि उसी लाइन के वजह से हमने किसी फिगर के पार्ट किए और उसके पार्ट सेम नहीं होते, एक पार्ट ने दूसरे पार्ट को ढ-, ढका नहीं होता, तो उसे हम कहते हैं सममिति नहीं है, उस, उस फिगर में सममिति नहीं है, यानी कि यहाँ पे हमें सममिति दर्शाई गई है। कुछ फिगर्स ऐसे हैं जिनके दो इक्वल पार्ट तैयार होते हैं, एक पार्ट दूसरे पार्ट को ढक लेता है, उसे हम कहते हैं सममिति यानी कि समानता। उनमें क्या होती है बच्चों? समानता होती है। देखो अभी यहाँ पे यह फिगर हमें दी गई है, यहाँ पे क्या है, सेंटर में लाइन तो है लेकिन इसकी डिजाइन अलग है और इसकी डिजाइन अलग है। यदि ये पोर्च हम लोगों ने यहाँ पे फोल्ड किया तो इसके डिजाइन अलग होने के कारण यह एक दूसरे को ढक नहीं सकता, यानी कि उसमें समानता नहीं है, उसे हम कहते हैं असमानता। और जिस फिगर की वजह से दो पार्ट पड़ते हैं, जिस लाइन, लाइन से अभी लिप भी दिया गया है, लिप में सेंटर में एक विंस खींची गई है और उसके कारण लिप के टू पार्ट्स इक्वल होते हैं, इसीलिए हम कहते हैं इसे सिमेट्रिकल फिगर। यानी कि Symmetry यानी कि दूसरा कुछ भी नहीं है, उसे हम कहते हैं सममित यानी कि समानता। क्या कहते हैं उसे? समानता। Okay, thank you dear student, like and subscribe our channel.